तो दोस्तों, Bobby Deol की नई फिल्म Class Of 83, जिसे अभी कुछ दिनों पहले ओटीटी प्लेटफॉर्म Netflix पर रिलीज किया गया था। फिल्म को रिलीज हुए आज पूरे तीन दिन पूरे हो चुके हैं और Bobby Deol के फैंस यही सोच रहे हैं कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पर class of 83 film hit रही या फ्लॉप। तो दोस्तों, पहले क्या होता था कि जब फिल्में बॉक्स ऑफिस पर यानी कि थिएटर में रिलीज होती थी तो फिल्मों के कलेक्शन और बजट के हिसाब से हम सबको पता चल जाता था कि वो फिल्म हिट हुई या फ्लॉप। लेकिन दोस्तों, आज के समय में जहाँ ज़्यादातर फिल्में ओटीटी प्लेटफॉर्म यानी कि ऑनलाइन रिलीज हो रही है, जिसकी वजह से कई फैंस को यही नहीं पता पर चल पाता कि उनके सुपरस्टार की फिल्में हिट हो गई या फ्लॉप। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Bobby Deol की film class of 83 OTT platform पर हिट रही या फ्लॉप। तो दोस्तों, आपको बता दें कि फिल्म को रिलीज हुए जहां तीन दिन पूरे हो चुके हैं, तो फिल्म को रिलीज होते ही पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर व्यूज मिले थे 4.1 मिलियन, यानी कि पहले दिन फिल्म को लगभग इकतालीस लाख लोगों ने देखा था। वही दोस्तों, फिल्म के दूसरे दिन के व्यूज रहे थे 2.7 मिलियन, यानी कि दूसरे दिन फिल्म को टोटल 27 लाख लोगों ने देखा था। वही दोस्तों, इस फिल्म को तीसरे दिन व्यूज मिले हैं 1.3 मिलियन, यानी कि तीसरे दिन फिल्म को 13 लाख लोगों ने देखा था। इसी के साथ दोस्तों, Bobby Deol की फिल्म Class Of 83 को शुरुआती तीन दिनों में टोटल व्यूज मिले हैं 8.1 मिलियन, यानी कि इस फिल्म को अभी तक टोटल 8 करोड़ 10 लाख लोग देख चुके हैं। तो दोस्तों, जिस तरह Class Of 83 फिल्म को शुरुआती तीन दिनों में इतने अच्छे व्यूज मिले हैं, उस हिसाब से देखे जाए तो class of 83 film OTT platform पर हो चुकी है हिट। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को भले ही पब्लिक की तरफ से मिक्स रिव्यूज मिले हैं, किसी ने इस फिल्म को अच्छा कहा, किसी ने बुरा, लेकिन दोस्तों ओवरऑल फिल्म को जो व्यूज मिले हैं उसके हिसाब से class of 83 OTT platform पर हो चुकी है हिट। हालांकि दोस्तों, अगर आपने Bobby Deol की फिल्म Class Of 83 देखी तो ये फिल्म आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और आपके अपने इस चैनल AKB media को सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करें। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।